नमस्कार, मैं हूं पुरुषोत्तम और easy math study में फिर से आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक से सौ तक का क्यूब नंबर का हम आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक से सौ तक का किसी भी नंबर का cube हम कैसे निकाल सकते हैं मात्र दो से तीन Second के अंदर। बहुत ही अच्छी ट्रिक है, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, समझ में आ जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक से दस तक आपको cube याद होना चाहिए। याद नहीं है तो याद कर लीजिए, एक से दस तक cube आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, याद होने ही चाहिए। इस ट्रिक को हम चार टाइप्स में डिवाइड करेंगे। चार टाइप क्या है? टाइप नंबर वन है स्टार्ट विथ वन, यानी कि अगर कोई नंबर शुरू होता है जैसे ग्यारह, बारह, तेरह, जो वन से स्टार्ट होता है। टाइप टू क्या है? एंड विथ वन, यानी कि जो एक से एंड होता है, यानी कि इक्कीस, इकतीस, इकतालीस, जो जिनका अंतिम नंबर है एक। और सेम नंबर यानी कि जैसे ग्यारह, बाईस, तैंतीस, ये होंगे सेम नंबर जिनकी दोनों डिजिट सेम है। और डिफरेंट नंबर जो कि इन सब में से जो बचा हुआ जो भी हो, जैसे ट्वेंटी फोर हो गया, एटी थ्री हो गया, जो भी अलग अलग नंबर हैं वो हो गए सारे के सारे डिफरेंट नंबर। तो इन चार अलग अलग टाइप से हम समझेंगे। बहुत ही अच्छी ट्रिक है दोस्तों, ध्यान से समझिएगा। ट्रिक नंबर वन है, टाइप नंबर वन है स्टार्ट विथ वन, यानी कि जैसे बारह नंबर एग्जांपल लेकर समझते हैं, बारह आया तो उसका हम क्यूब रूट कैसे निकाल सकते हैं, दो से तीन Second के अंदर निकाल देंगे। क्या करना है, सबसे पहले आपको बारह है तो आपको एज it is digit लिखनी है, वन टू वन टू लिख दिया। अब क्या करना है, जो सेकंड डिजिट है उसको आपको स्क्वायर लिख देना है। सेकंड डिजिट का स्क्वायर क्या होता है, टू का स्क्वायर होता है चार। अब टू का क्यूब लिखना है एट। क्या किया, ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्या लिख, क्या जो डिजिट है उसको एज it is लिख दो, वन और टू लिख दिया। अब जो सेकंड डिजिट है उसका एक बार तो स्क्वायर लिख दो और दूसरी बार cube cube लिख दो। दो का स्क्वायर होगा चार और उसका क्यूब हो गया आठ। फिर क्या करना है, पहल, पहली और लास्ट को छोड़ के जो बीच की दोनों हैं उनको दो से गुणा करके लिख दो, यानी कि डबल लिख दो। दो का डबल होता है चार और चार का डबल होता है आठ। अब इनको जोड़ दो आपस में, क्या होता है आठ, आठ चार बारह का दो लिख दिया, वन कैरी हो गया, चार दो छः और एक सात और एक एजिट लिख दिया। तो बारह का क्यूब क्या हो गया, सत्रह अट्ठाईस। इजी है दोस्तों, बहुत आसान है। और एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, क्लियर होता जाएगा। जैसे कि चौदह ले लिया, चौदह का क्यूब निकालना है आपको, क्या लिखना है, सबसे पहले ट्रिक स्टेप बाय स्टेप याद रखिए। वन चार लिख दिया, एजिट लिख दिया, सेकंड का आपको पहले एक बार स्क्वायर लिख दिया, फिर क्यूब लिख दिया। चार का स्क्वायर क्या होता है सोलह, और चार का क्यूब होता है चौंसठ, बीच की दोनों संख्याओं को डबल कर दो, चार का डबल होता है आठ, सोलह का डबल होता है बत्तीस और इनको ऐड कर दो सिक्सटी फोर। यहाँ पे क्या करना है, एज इट इज जो ऐड ऐड करते हैं वैसे की वैसे ऐड करना है और एक डिजिट लिखनी है। सिक्सटी फोर का एक पहले डिजिट लिखेंगे चार, छः क्या हो जाएगा कैरी, सोलह और बत्तीस और छः जोड़ेंगे क्या हो गया आपका चौपन हो गया, चार पाँच कैरी हो गया, आठ चार पाँच जोड़ेंगे क्या हो गया सत्रह हो गया, सत्रह सात एक कैरी हो गया और आ गया टू, यानी कि चौदह का क्यूब रूट क्या हो गया दो हजार सात सौ चौवालीस। बहुत आसान था। अगला एग्जाम्पल देखते हैं पंद्रह का, इसी तरह पंद्रह का cube kaise nikaleंगे हम, पंद्रह एज इट इज लिख दिया, वन और पाँच, पाँच सेकंड दूसरी डिजिट डिजिट पाँच है, पाँच का स्क्वायर लिख दो एक, एक बार पच्चीस और पाँच का cube लिख दो एक सौ पच्चीस, दोनों के बीच की संख्या को डबल कर दो, पाँच का डबल होता है दस, पच्चीस का डबल होता है पचास। अब ऐड कर दो एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस तो अब क्या होगा, पहले डिजिट लिखेंगे पाँच और बारह क्या हो जाएगा कैरी, बारह पच्चीस और पचास को जोड़ा क्या आ गया ये आ गया एटी सेवन, सात हो जाएगा लिखेंगे, आठ कैरी हो जाएगा, दस और पाँच पंद्रह और आठ तेईस हो गया, तेईस का तीन लिख दिया, दो कैरी हो गया, दो और एक तीन हो गया, यानी कि पंद्रह का cube क्या हो गया तीन हजार तीन सौ पचहत्तर। अब इसी तरीके से अगर जैसे एग्जाम्पल में आप एग्जाम में आ जाए कि आपको 1.2 का cube निकालना है, बारह का cube निकालना आपको आ गया, तो अब एग्जाम में अगर कहीं पे पूछा जाए कि 1.2 का cube निकालना है तो वो भी बहुत आसान है। क्या करना है आपको, 1.2 का आप क्या लिख सकते हैं, अगर वन पॉइंट हटा देते हैं तो दस लिख दस लिख सकते हैं, और अब अब क्या लिख सकते हैं इसको, यानी कि क्या हो गया बारह बटा दस का cube. अब बारह का cube आपको निकालना आ गया, इस ट्रिक से निकाल सकते हैं, क्या हो गया सत्रह सौ अट्ठाईस अपॉन अब दस का cube क्या होगा हजार, तीनों तीनों जीरो हटा के क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। यानी कि short trick क्या है, अगर किसी भी संख्या का आपको जैसे वन पॉइंट टू का आपको cube पूछा है तो तीन डिजिट छोड़ के बस पॉइंट लगा दो, यानी कि एक दो तीन यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा। इसी तरीके के अगर 1.4 का आपको निकालना है, वन पर फोर का cube निकालना है तो तीन डिजिट छोड़ के यहाँ पे पॉइंट लगा दो, ये यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। इसी तरह पंद्रह वन पॉइंट फाइव का निकालना है cube तो तीन डिजिट छोड़ो, यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। है ना आसान दोस्तों, समझ में आ गया? समझ में आ गया लाइक बटन जरूर दबा दीजिए। अगला दूसरा दूसरा टाइप देखते हैं। अगर कोई संख्या एक से एंड होता है, यानी कि इक्कीस, इक्यावन, इकतीस, इकसठ, जो भी एक से एंड होता है वो हो गए टाइप टू हो गया। इसको कैसे किसी तरीके सॉल्व करना है, सेम ट्रिक है, बस थोड़ा सा फेरबदल है। वहां पे क्या था, वहाँ पे आपको लेफ्ट टू राइट लिखते थे, यानी कि अगर 12 होता था तो पहले 1 और फिर 2 लिखते थे, फिर 2 का स्क्वायर और इसका क्यूब करते थे। तो इसी तरह यहाँ पे राइट टू लेफ्ट लिखना है। ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा अंतर है बस, वहाँ पे लेफ्ट टू राइट लिखते थे, यहाँ पे राइट टू लेफ्ट लिखना है, यानी कि पहले इधर से राइट से स्टार्ट करेंगे 1 और फिर 2। अब आप उसी तरह दूसरी डिजिट क्या है 2, 2 का स्क्वायर लिख दिया यानी कि 4 और 2 का क्यूब लिख दिया 8। सेम ट्रिक है, बस वहां पे लेफ्ट टू राइट था, यहाँ पे राइट टू लेफ्ट है। बीच के दोनों को डबल कर दीजिए, डबल कर दिया 4, 4 का डबल कर दिया 8, इजीली जोड़ दो यहाँ पे इसको 6 2 1 कैरी हो गया 9, क्या आंसर हो गया 9261, 21 का क्यूब। बहुत आसान है, समझ में आ गया। अगला एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि 51 का क्यूब आपको निकालना है। क्या करना है, सबसे पहले राइट टू राइट से स्टार्ट करो लिखना, 5 1, दूसरे डिजिट को स्क्वायर कर दो, फिर क्यूब कर दो, 25 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर 25 और 5 का क्यूब 125, बीच की दोनों को डबल कर दो 50 और 10, अब इनको ऐड कर दो सिंपली, 1 हो गया, 10 और 5 5, एक पावर आ गई, 25 और 25, 50 और 1 क्या हो गया 76, 6 लिख दिया, 7 कैरी हो गया, 125 और 7 132, क्या आ गया बत्तीस छह सौ इक्यावन। बहुत आसान था, समझ में आ गया। समझ में आता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा वीडियो को, लाइक करते रहिएगा, मुझे अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। अगला एग्जाम्पल देखते हैं 71। 71 को क्या लिखना है, राइट स्पीड बढ़ा दीजिए, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी उतनी ही ज़्यादा जल्दी से स्पीड बढ़ती जाएगी। बस प्रैक्टिस कीजिएगा दोस्तों, जितनी भी प्रैक्टिस करनी है इन शॉर्ट ट्रिक्स की। क्या करना है, 1 लिख दिया, 7 लिख दिया, 7 का स्क्वायर कर दो 49, 7 का क्यूब लिख दो 343। अब बीच के दोनों को डबल कर दो, इसका 49 का डबल हो गया 98, 7 का डबल हो गया 14, जोड़ दो 1 हो गया, 7, 7 और 14 का क्या हो गया 21, 1 लिख दिया, 2 कैरी हो गया, 49 प्लस 98 प्लस 2 क्या हो जाएगा ये एक सौ उनपचास, 9 हो गया, 14 कैरी हो गया, 343 प्लस 14 क्या हो गया 357, तो क्या आ जाएगा 357 911, ये हो गया आंसर। इजी था। टाइप 2 क्या था, टाइप 1 में आप लेफ्ट टू राइट लिखते थे, टाइप 2 में राइट टू लेफ्ट लिखना है, सेम है। टाइप 3 देखते हैं, ये भी इसी तरह का ऐसा है, बस सेम है। क्या करना है आपको, यहाँ पे 11 है, अब दोनों डिजिट सेम है यहाँ पे, तो एक डिजिट ले लीजिए, यानी कि 1, 1 का आपको सब जगह क्यूब लिख देना है सिंपली, 1 का क्यूब 1 1 1 और 1, 1 का क्यूब 1 1 होता है। बीच का आपको क्या करना है, डबल कर देना है, यानी कि 1 1 का क्या हो गया 2, जोड़ दो सिंपली वन थ्री थ्री वन, ग्यारह का cube क्या होता है वन थ्री थ्री वन। आसान था। अगला एग्जाम्पल देखते हैं, यानी कि बाईस का cube करना है तो क्या करना है, दोनों सेम डिजिट है, दो, दो दोनों में से एक संख्या का cube कर दो, यानी कि टू का cube क्या होता है आठ, आठ, आठ और आठ, बीच की दोनों संख्याओं को डबल कर दो, आठ का डबल हो गया सोलह, ऐड कर दो आठ, सोलह और आठ चौबीस, चार दो कैरी हो गया, सोलह आठ चौबीस छब्बीस, छः आ गया, दो कैरी हो गया, क्या हो गया दस। आंसर क्या आ गया एक सौ छः अड़तालीस। आसान था। इसी तरह का अगर तैंतीस आता है तो उसको क्या करना है, तीन का cube कर दो, twenty seven twenty seven twenty seven twenty seven, बीच के दोनों को डबल कर दो, इजी है, फिफ्टी फोर फिफ्टी फोर दोनों को डबल कर दिया, जोड़ दो, सत, सात आएगा, दो कैरी हो जाएगा, fifty four plus twenty seven plus two क्या हो जाएगा, ये हो गया एटी, एटी थ्री हो गया, एटी थ्री हो गया, एट, तीनों को जोड़ दो, fifty four plus twenty seven plus eight क्या हो जाएगा, ये एटी नाइन हो गया, नाइन हो गया, एट कैरी हो जाएगा, twenty seven plus eight thirty five, answer क्या हो गया थ्री फाइव नाइन थ्री सेवन। आसान है। और इसी तरीके से अगर एग्जाम में पूछ लिया जैसे टू पॉइंट टू का cube क्या होता है, बस क्या करना है, थ्री डिजिट छोड़ के, तीन डिजिट छोड़ के आपको पॉइंट लगा देना है, एक दो तीन, ये पॉइंट लग गया, ये यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा, ये टू पॉइंट टू का आंसर आ गया, टू पॉइंट टू cube का आंसर आ गया, तीन डिजिट छोड़ के इजीली। बस सिंपल बाईस का cube निकालो, टू तीन डिजिट छोड़ के पॉइंट लिख दो। इसी तरह अगर तैंतीस का cube लिखना है तो थ्री पॉइंट थ्री का अगर cube लिखना है तो तीन डिजिट छोड़ के ये यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। आसान है। एक ही वीडियो के अंदर दो टाइप का आपको cube आ गया। अगर पॉइंट के अंदर आता है तो भी आसान है, हो जाएगा ये। ये था टाइप थ्री जिसमें सेम डिजिट आता है। इसी तरीके से अगर 44 आता है, 55 आता है, 66 आता है तो उनको भी सेम तरीके से आप सॉल्व करेंगे। सॉल्व करके देखिए, प्रैक्टिस कीजिएगा। अगला लास्ट टाइप है अपना टाइप फोर, जिसके अंदर डिफरेंट नंबर आते हैं, यानी कि इन तीनों टाइप को छोड़कर अगर कोई भी नंबर आता है एक से सौ के बीच में तो इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या करना है आपको, क्या करना है, सिंपली दो का cube लिख दो और तीन का cube लिख दो। दो का cube लिख दिया आठ, तीन का cube दो को छोड़ के लास्ट में लिखना है। तीन का cube होता है सत्ताईस, पहले लिख दिया दो का cube, फिर दूसरी संख्या का cube लिख दिया। अब इन दोनों के बीच में क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, याद ध्यान दीजिएगा, दो का स्क्वायर करना है, पहले डिजिट का स्क्वायर करो, फिर दूसरी डिजिट से मल्टीप्लाई कर दो। दो का स्क्वायर होता है चार, चार इंटू चार इंटू तीन क्या हो गया बारह, ये यहाँ पे बारह लिख दिया। इसी तरह अब दूसरे डिजिट का स्क्वायर कर दो, फिर पहले डिजिट से मल्टीप्लाई कर दो। तीन का स्क्वायर क्या होता है नौ, नौ इंटू दो, नौ इंटू दो हो गया अठारह, यहाँ अठारह लिख दिया। आसान है, थोड़ा सा डिफरेंस है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान से समझिएगा तो समझ में आ जाएगा। अब क्या करना है, बीच की दोनों को डबल कर दो जैसे हम पहले करते थे। बहुत आसान है, थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है सब चारों टाइप के अंदर। ध्यान से अगर समझेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो आसान होता जाएगा। बस प्रैक्टिस करनी है आपको। जोड़ दीजिए, यहाँ पे सात हो गया, दो का कैरी हो गया, थर्टी सिक्स अठारह और दो को जोड़ा, यहाँ पे हो गया ये फिफ्टी सिक्स हो गया, पाँच ऐड कर दिया, ट्वेंटी फोर प्लस बारह प्लस पाँच ऐड कर दिया, ये फोर्टी वन हो गया, ये चार आ गया, ये हो गया बारह, यानी कि इसका आंसर हो गया one two one six seven, twenty three का क्यूब। आसान था। क्या करना है, एग्जाम्पल लेके समझते हैं, वापस क्लियर हो जाएगा अगर नहीं क्लियर हुआ है तो ध्यान ध्यान दीजिएगा। क्या करना है, सबसे पहले तीन का क्यूब लिख दो, दो का क्यूब लिख दो। तीन का क्यूब क्या होता है सत्ताईस, दो का क्यूब क्या होता है आठ। अब क्या करना है, पहले इसका स्क्वायर करके फिर इससे मल्टीप्लाई कर दो। स्क्वायर किया नौ, मल्टीप्लाई किया टू, यानी कि अठारह आ गया। अब इसका स्क्वायर करके चार, मल्टीप्लाई किया तीन, चार तरी बारह। पहले ध्यान दीजिए, पहले क्या करना है, इन सबसे पहले दोनों का क्यूब लिख दो, फिर पहले का स्क्वायर करो और मल्टीप्लाई करो, फिर दूसरे का स्क्वायर करो और पहले से मल्टीप्लाई करो। आसान है, दोनों को डबल करके जोड़ दो, थर्टी सिक्स ट्वेंटी फोर जोड़ दिया, क्या हो गया आठ, चौबीस और बारह क्या हो गया छत्तीस, तीन कैरी हो जाएगा, ये हो गया छत्तीस अठारह तीन, क्या हो गया फिफ्टी सेवन, सेवन आ गया, पाँच कैरी हो गया, तो सत्ताईस और पाँच क्या हो गया बत्तीस, ये अपना आंसर गया three two seven six eight. Easy था, समझ में आया। एक और एग्जांपल लेके देखते हैं, सिक्सटी फोर का क्यूब क्या निकालना है। सबसे पहले क्या करेंगे, छः का क्यूब लिखेंगे, यानी कि हो गया दो सौ सोलह। फिर क्या करेंगे, चार का क्यूब लिखेंगे सिक्सटी फोर। अब क्या करना है, छः को स्क्वायर करके चार से मल्टीप्लाई करना है, छः का स्क्वायर कर दो थर्टी सिक्स, फिर चार से मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ गया अपना थर्टी सिक्स इंटू फोर, पैंतीस इंटू चार क्या हो गया, हो गया एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और इधर ये हो गया अपना वन फोर्टी फोर। अब क्या करना है, चार का स्क्वायर कर दो, चार का स्क्वायर होता है सोलह, सोलह इंटू छः, सोलह को छः से मल्टीप्लाई किया, पंद्रह छंगा नब्बे, नब्बे और छः नाइन्टी सिक्स हो गया, नाइन्टी सिक्स अब one forty four, one forty four का डबल कर दिया टू एटी एट, वन, अब ये क्या 96 का क्या होगा 192। अब एक यहाँ पे और ट्रिक सामने आ रही है, ध्यान दीजिए। अगर कभी भी छोटी से छोटी संख्या का आपको मल्टीप्लाई करने में तकलीफ पड़ रही है, बहुत से आपको टाइम लग रहा है मल्टीप्लाई करने में, तो एक बेस तैयार करिए। जैसे यहाँ पे मैंने क्या किया, 35 को 4 से मल्टीप्लाई किया। अब क्या होता है, जैसे अब अगर जैसे 30 है, 20 है, 35 है, 25 है, इनको मल्टीप्लाई करना अपने लिए आसान होता है। बेस निकाल दीजिए, 35 का 4 से मल्टीप्लाई किया, क्या आ गया 140। फिर बाकी का जो एक एक था वो एक 35 था, 36 है तो एक इंटू चार कर दो, चार, वन फोर्टी फोर प्लस फोर एक सौ चौवालीस। आसान हो जाता है। पर क्या करना है, स्पीड बनानी है आपको। एग्जाम के अंदर टाइम कम से कम टाइम में आपको सॉल्व करना है, तो आपको माइंड के अंदर ही आपको सॉल्व करना आना चाहिए सारा मल्टीप्लाई एडिशन वगैरह। ये किस चीज़ से होगा, जब आप प्रैक्टिस करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए अगर सफल होना है, अपने गोल को अचीव करना है, आपको एग्जाम को क्लियर करना है। उसी तरह क्या किया मैंने, यहाँ पे 15 को 6 से मल्टीप्लाई किया, 15 छक्का 90 और 6 पीछे बचा एक, या 1 से 6 को मल्टीप्लाई किया 6, 90 और 6 छिन्नू। इसी तरीके से होता है। आगे बढ़ते हैं, अपनी ट्रिक पे वापस आते हैं। क्या करना है, ऐड करना है, 4 हो गया, 6 कर दिया, इनको जोड़ दिया 192, 96, क्या हो गया ये प्लस 6 हो गया, ये 294 हो गया, 4 लिख दिया, 29 कैरी हो गया, 288, 144, 29 को ऐड, ऐड कर दो, जोड़ दिया तो जोड़ने पे आ गया ये 461 हो गया, 146 कैरी हो गया, 216 प्लस 46 ऐड कर दिया, क्या हो जाएगा 262। यानी कि 64 का अगर अपन क्यूब करते हैं तो आएगा 262, 144 इसका आंसर। बहुत आसान ट्रिक है। चार टाइप से, चार टाइप के अलग अलग हमने ट्रिक देखी। क्या था पहला टाइप, अगर कोई स्टार्ट होता है, पहला टाइप क्या था, अगर स्टार्ट होता है एक से, क्या करना है समझ में आ गया। टाइप टू क्या था, एंड होता है एक से, कैसे करना है, थोड़ा सा डिफरेंस था लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट। तीसरा टाइप क्या था, अगर सेम होता है, ये तो और भी आसान था, बस वो का वो सिंपल फॉलो करो ट्रिक। अगर टाइप फोर क्या था, अगर डिफरेंट आता है तो उसमें थोड़ा सा बदल था, पहले का स्क्वायर करो फिर मल्टीप्लाई करो, दूसरे का स्क्वायर करो फिर मल्टीप्लाई करो, आसान था। इसी तरीके से अगर कोई भी नंबर आता है, जैसे अगर यहाँ पे 2.3 अगर पूछा था तो क्या करेंगे, 23 का क्यूब निकाल के तीन डिजिट से आप पॉइंट लिख देंगे, यहाँ पे तीन डिजिट से पॉइंट लिख देंगे यहाँ पे।
इस तर, इसी तरीके से थर्टी टू, थ्री पॉइंट टू अगर पूछा था तो यहाँ पे क्या करते, तीन डिजिट छोड़ के पॉइंट लिख देते। क्लियर हो गया, वीडियो समझ में आ गया? अगर वीडियो समझ में आ गया दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और इन एग्जाम्पल को आप सॉल्व करके नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे इनका आंसर लिखिएगा, मुझे भी अच्छा लगेगा अगर आप आंसर देंगे इस चीज़ का। प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस करने में आपका ही फ़ायदा है। सिर्फ वीडियो देखने से समझ में नहीं आता, सब कुछ देर में अपन भूल जाते हैं। याद कब रहेगा? जब आप प्रैक्टिस करेंगे। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे ट्रिक भूलेंगे नहीं, याद रहेगा और जल्दी से जल्दी आप सॉल्व कर पाएंगे। इन सारे एग्जाम्पल को सॉल्व करके नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे इनका आंसर लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।